आज तो अलग-अलग किसम के वर्डिक्ट आए पहले अगर मैं चमु कश्मीर लदाक के हवाले से बात करूँ तो यहां से जो आगारुला साहब, मियालताफ साहब नैशनल कॉन्फरेंस की टिकेट पर काम्याब होके अब लोकसभा में हमारी नुमाइंदगी करेंगे उन्हें मैं मुबारक बात पेश करना चाहता हूँ, इसके साथ साथ करगिल और ले के लोगों ने बीजे पी के उमीदवार को वहां हरा के हाजी हनीफा जान साहब को जो काम्याब किया, वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, मैं करगिल के लोगों को और उन पेश करता हूँ, जहां तक मेरे अपने सीट की बात है, जायन सी बात है कि मैं इस अंदाज में आपसे बात करना नहीं चाहता था, मेरी ये उमीद थी कि बारा मुला काउंटिंग सेंटर से डी सी आफिस जाके अपना सेटिफिकेट लेके मैं आपसे बात करूँ, लेकिन अ मनजूर नहीं था, और बारा मुला पारलिमानी सेग्मेंट के लोगों ने जो फैसला सुनाया है, वो हमारे से रंखों पर, मैं जानता था कि ये मुकाबला मुश्किल होगा, शुरू शुरू में जिसके खिलाव में एलेक्शन लड़ रहा था, वो उसकी मुखालफत करना म लिए ज्यादा आसान था, एंजिनेर रशीद साब जब मैदान में उतरे, तो जाहर सी बात है, एलेक्शन में उनका मुकाबला करना हमारे थोड़ा सा और मुश्किल पड़ गया, और जिस तरह का सेंटिमेंट बना, जिस तरह नाउजवानों ने, हमारी माओं ने, बेहनों ने, एंजिनेर रशीद की रिहाई के लिए वोट डाले, नतीज़ा अब आपके सामने है, लेकिन चलिए, कभी कबार, एलेक्शन में जो है, हार जीत होती है, ये पहली मरतबा, मैं पार्लिमेंट का एलेक्शन हा रहा हूँ, अब आगे देखते हैं, क्या होता है? उमा साब, और आपके सामने हैं, हार सॉरी, मुझे ये भी, कि मैं जम्मू कश्मीर में ही फस गया, जहां तक मुलक भर के नतीज़ों की अगर हम बात करें, तो दिल खुश हुआ, हम शायद इस से ज्यादा उमीद कर रहे थे, लेकिन एग्जिट पॉल्स गलत साबित हुए वो जम्मू कश्मीर के बारे में भी गलत साबित हुए, और बाकी मुलक के बारे में गलत साबित हुए, जिस तरह अकिलेश ने यूपी में किया, ममता दीदी ने वेस बंगॉल में, स्टालिन सहाब ने तामिल नाडू में, शरत पवार सहाब और उदव ठाकरे ने महराश् अब 100 पे वो टच करने, exact figures मेरे पास अभी है नहीं, कोई भी exit poll के बाद ये सोच भी नहीं सकता था, कि इतनी अच्छी performance opposition की रहेगी, बीजेपी जो 370 की बात कर रहे थे, जो 400 पार की बात कर रहे थे, अब उनको coalition government चलानी होगी, अब इस वजीरियाजम के लिए जिनोंने हकूमत को एक dictatorship के तौर पे चलाया है, इस वजीरियाजम के लिए एक coalition चलाना, ये एक नहीं बात होगी, मैंने खुद coalition चलाया है, मैं जानता हूँ कितना मुश्किल है coalition चलाना, मैंने वाज़भाई सहाब की coalition में काम किया है, अब ये हमारे जो आज के वजीरियाजम है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता हूँ, अभी तो अपने election से मेरे जो है, मेरे मेरा दिमाग जो है, वहाँ से हटा नहीं, अब अगर किया है, तो किया है, फिलहाल तो मुझे लगता है, हमें जोड तोड की हकूमत नहीं करनी चाहिए, हमें जोड तोड की सियासत नहीं करनी चाहिए प्री पोल अलाइंस जो रहे हैं मेरा अपना मानना है के प्रेजिदेंट राष्टपती साहिबा को प्री पोल अलाइंस के तौर पे जो है अपना फैसला करना चाहिए और जो लोगों का फैसला है वो हमें तस्लीम करना चाहिए subscribe to midday India get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon